नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel CHS study capital पर। और CHS BHU 2023 के कट ऑफ को लेकर के बहुत सारी क्वेरीज हैं जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, एससी और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए। यानी सभी लोग कैटेगरी वाइज अपना कट ऑफ जानना चाहते हैं कि हमारा कट ऑफ क्या जा सकता है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके आंसर की जारी होने के बाद, आंसर की आने के बाद सारे स्टूडेंट्स अपना मार्क्स लगभग देख चुके हैं कि मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं और आप लोगों ने हमें बता भी दिया है कि कितना मार्क्स किसका आ रहा है। उसके हिसाब से हमने एक एनालिसिस करके और एक कट ऑफ वीडियो तैयार किया है। आज के इस वीडियो में मैं वो सारा कट ऑफ का एनालिसिस आपको बताने वाला हूं। पूरे कैटेगरी वाइज बताऊंगा, हर क्लास का बताऊंगा, Class 9th का क्या होगा, Class 11 के अलग अलग ग्रुप का क्या होगा। इसलिए इस कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। वीडियो को बीच में मिस करेंगे तो आपका कट ऑफ छूट सकता है, इसलिए कंप्लीट वीडियो देख लीजिएगा। आपको मैं इतना रेंज बता दूंगा कि कहां तक आप एकदम सेफ हैं और कहां तक आप वेटिंग लिस्ट में जाएंगे, इसलिए कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी स्टूडेंट्स हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, हमारा कोई पहला वीडियो यदि आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए लगातार सीएचएस की सही अपडेट्स के लिए और सही सूचनाओं के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले चूंकि मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहा हूं, तो फाइनल कट ऑफ आपकी कब आएगी ये भी आपको मैं बताते चलता हूं। ये आपके सामने सीएचएस का ऑफिशियल मैं स्क्रीनशॉट लगा के रखा हूं, जहां पर आपका स्पष्ट तौर पर लिखा है कि जो फाइनल आंसर की होगी, अभी जो आपकी आई थी 5 तारीख को वो प्रोविजनल आंसर की थी, फाइनल आंसर की 25 मई को आएगी और रिजल्ट जो डिक्लेयर होगा उसकी एक्सपेक्टेड डेट है, टेंटेटिव डेट है, वो 5 जून है। यानी 5 जून तक आपके रिजल्ट आ सकते हैं और यही 5 जून के ठीक बाद आपका ऑफिशियल कट ऑफ जारी होने की संभावना है। लेकिन देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं तो आपका एडमिशन संभव है सीएचएस में। तो सबसे पहले Class 9th के कट ऑफ पर बात करते हैं। Class 9th में कोई भी स्ट्रीम नहीं है, सिर्फ एक पेपर हुआ था, तो इसके कट ऑफ को समझ लेते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए क्या है, ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए क्या है, एससी और एसटी के लिए क्या है। सबसे पहले जनरल कैटेगरी, तो बात करें जनरल कैटेगरी की, तो अगर आप 77 से लेकर के 80 के बीच में हैं तो आप सीएचएस में Class 9th में एडमिशन पा सकते हैं। अगर मैं बात करूं, अगर 80 के प्लस आपके मार्क्स आ रहे हैं, 80 प्लस आ रहे हैं या फिर 80, 81, 82 उससे ऊपर आ रहा है, तो आप एकदम सेफ जोन में है, कंफर्म समझिए अपने एडमिशन को। बाकी अगर आप 77 के नीचे भी हैं, एक दो नंबर जैसे 75 है, 74 है, तो भी आप वेटिंग लिस्ट में आप संभवतः अगर वेटिंग लिस्ट क्लियर होगी तो आप एडमिशन पा सकते हैं। वेटिंग लिस्ट का तो वैसे मुझे लगता है कि 70 से नीचे तक का दिखाएगा बच्चों का, लेकिन अगर आप 74 73 तक रहेंगे Class 9th में जनरल कैटेगरी में तो आपकी संभावना बनी रहेगी। 80 प्लस वाले पूरी तरह से सेफ जोन में है। ठीक उसी प्रकार ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की बात करें तो अगर आप 75 के आस इर्द गिर्द हैं, 75 है, 74 है, 73 है, तो आपके चांसेस बनते हैं। और अगर आप यहां पर 80 प्लस ईडब्ल्यूएस या ओबीसी में भी जा रहे हैं तो एकदम आप सेफ जोन में हैं। 79, 80 प्लस है अगर आपका तो आप सेफ जोन में नजर आएंगे।
एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें, मैंने दोनों को जनरलाइज करके ही लिख दिया है, तो इसमें पैंसठ प्लस आपका कट ऑफ बनने की संभावना है। पैंसठ से लेकर के सत्तर के बीच में कट ऑफ बनेगा, साठ से सत्तर के बीच में, इसलिए मैंने एवरेज में पैंसठ लिख दिया है। अगर पैंसठ के ऊपर आप हैं, आपका सत्तर के करीब भी मार्क्स आ रहा है एससी या एसटी कैटेगरी से, तो आप अपने आप को सेफ जोन में समझ सकते हैं। अब बात करते हैं Class 9 के मैथ्स ग्रुप का, फिर बायो ग्रुप का, फिर आर्ट्स ग्रुप का। Class 9, Class 11 के जनरल कैटेगरी की बात करें तो अगर आप पचहत्तर से अस्सी के बीच में लाइक कर रहे हैं, अस्सी से ऊपर है, अस्सी प्लस है, तो आप एकदम सेफ जोन में है, एकदम कंफर्म है आपका एडमिशन। अगर आप पचहत्तर से अस्सी के बीच में भी लाई कर रहे हैं तो आपके एडमिशन की संभावना है, वेटिंग लिस्ट वगैरह क्लियर होते होते पचहत्तर तक ये कट ऑफ गिरने की संभावना बन रही है, जितनी एनालिसिस हमने अभी तक देखा है। ये फाइनल कट ऑफ नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड जो आपके एनालिसिस के आधार पर हमने तैयार किया वो हम आपको बता रहे हैं। बात करें ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की, तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी भी जो है वो पचहत्तर प्लस माइनस फाइव है। अगर ईडब्ल्यूएस में आप पचहत्तर से ऊपर जा रहे हैं या ओबीसी में आप पचहत्तर से ऊपर मार्क्स पा रहे हैं तो अपने आप को लगभग आप सेफ जोन में समझ सकते हैं कि आपका एडमिशन लगभग पक्का है। और अगर सत्तर तक भी आपके मार्क्स आ रहे हैं तो भी सत्तर तिहत्तर तक भी चांसेस बने रहेंगे आपके एडमिशन के। बात करें एससी और एसटी कैटेगरी में, जैसा कि मैंने कहा पचहत्तर, अब पचहत्तर से ऊपर अगर आपका बयासी भी आ रहा होगा ईडब्ल्यूएस में तो भी आपका एडमिशन कंफर्म है। पचहत्तर में आपको मिनिमम क्राइटेरिया तक लेकर के आ रहा हूं। एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो अड़सठ से बहत्तर तक अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, यानी अड़सठ के आसपास आपका मार्क्स आ रहा है, सड़सठ, अड़सठ, तो आप एकदम सेफ जोन में हैं। इसके नीचे भी चांस बनता है, लेकिन यहां तक अगर आप हैं अड़सठ नंबर तक पा रहे हैं एससी एसटी कैटेगरी से, तो आप एकदम कंफर्म सेफ जोन में हैं। बात करते हैं Class 11th के बायो और आर्ट्स ग्रुप को समझ लेते हैं कि इनका कट ऑफ क्या जा सकता है। तो जनरल कैटेगरी जो है वो अस्सी प्लस ही जाएगी, अस्सी प्लस ही जाएगी बायो में। अस्सी बयासी अगर आप हैं, बयासी प्लस अगर जा रहे हैं तो आप अपने आप को लगभग कंफर्म समझ सकते हैं। अस्सी प्लस अगर जा रहे हैं आप तो आप कंफर्म समझिए अपने आप को। फिर बात करते हैं ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए, तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का जो कट ऑफ है वो पचहत्तर से अस्सी के बीच में लाई करेगा। पचहत्तर से अस्सी के बीच में आपका ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का जो कट ऑफ है वो लाई करेगा। और अगर आप सत्तर तक भी ओबीसी में हैं तो वेटिंग लिस्ट में कुछ अगर लेट, बहुत लेट होगा तो सत्तर तक क्लियर हो सकता है, सत्तर से नीचे तो कट ऑफ ओबीसी का नहीं जाएगा। पचहत्तर से अस्सी के बीच में है तो आप अपने एडमिशन को कंफर्म मान सकते हैं। एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो सत्तर के इर्द गिर्द अगर आप हैं, सत्तर प्लस अगर जा रहे हैं तो आप अपने एडमिशन को कंफर्म मान सकते हैं। Class 11th के आर्ट्स ग्रुप की बात करें तो आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए जनरल कैटेगरी में बयासी प्लस अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, बयासी कम से कम मार्क्स अगर होंगे तो अभी आप एडमिशन को कंफर्म समझिएगा। अस्सी बयासी से ऊपर ही कट ऑफ इसका जाने वाला है आर्ट्स ग्रुप का। अगर इससे नीचे है तो आप वेटिंग लिस्ट में ही जाएंगे और वेटिंग लिस्ट क्लियर होगा कि नहीं क्लियर होगा इसकी संभावना बहुत कम है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की बात करें तो पचहत्तर से बयासी के बीच में अगर अप्लाई कर रहे हैं, पचहत्तर प्लस अगर आ रहे हैं तो आप अपने आप को एडमिशन के लिए काबिल मान सकते हैं। अस्सी प्लस यहाँ पर है तो भी यहाँ पर लगभग कंफर्म ही है, एकदम लगभग क्या पूरी तरह से कंफर्म समझिए। एससी एसटी कैटेगरी से है तो तिरसठ, चौसठ, पैंसठ इसके आसपास अगर आप हैं, इससे प्लस है तो आप कंफर्म समझिए, अगर इससे नीचे है तो आपको समस्या हो सकती है।
तो मैंने जितना कट ऑफ का रेंज बताया, ये सारी आपके बताए हुए जितने भी स्टूडेंट्स हमें अभी तक अपना मार्क्स बताए हैं उनकी एनालिसिस के आधार पे जो हमने डाटा प्रिपेयर किया है उसके आधार पे मैं आपको ये कट ऑफ बता रहा हूँ। जो मैंने मिनिमम वाला बताया वहां तक ये था कि वहां तक कट ऑफ जा सकता है, और जो मैंने मैक्सिमम बताया वो आपका एकदम सेफ जोन है, और जितना मैंने मिनिमम बताया उससे दो चार नंबर नीचे भी जा सकता है, दो चार नंबर प्लस भी हो सकता है। इसलिए सबसे अधिक भरोसा तो इस पर करिएगा जो आपका प्लस मैक्सिमम वाला है, ये तो कंफर्म है, बाकी उससे नीचे भी जा सकता है, उससे थोड़ा सा ऊपर भी हो सकता है, क्योंकि ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। अब बात करते हैं कि आप सभी के जितने भी मार्क्स आए होंगे वो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और जैसे ही रिजल्ट आएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया रिजल्ट की डेट के बारे में, तो जैसे ही रिजल्ट आएगा, यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है पांच जून को आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे। तो जैसे ही रिजल्ट आएगा हम आपको कंफर्म अपडेट कर देंगे कि आपकी कट ऑफ क्या होने वाली है। अब बात करते हैं CHS BHU 2024 के तैयारी के लिए। 2023 के लिए बहुत कम टाइम आप सभी को मिला, बहुत कम समय मिला था हमें भी तैयारी कराने के लिए, क्योंकि बहुत जल्दी एग्जाम अनाउंस हो गया। इस बार हमारे पास पूरा समय है और इस बार 2024 के बच्चों में हम कोई भी कमी नहीं देखना चाहेंगे। हम चाहेंगे कि आप पूरी तन्मयता के साथ और पूरा समय लेकर के तैयारी करें, ताकि आपके पास कोई एक्सक्यूज ना बचे, कोई सॉरी ना बचे कि मैं सर इस वजह से तैयारी नहीं कर पाया। इसलिए सीएचएस के लिए हमारा प्री रजिस्ट्रेशन बहुत जल्द शुरू होने जा रहा है। हमारे WhatsApp number 9336257345, अगर आपको तैयारी करनी है CHS BHU 2024 के किसी भी क्लास के लिए, नाइन्थ हो, इलेवेंथ हो, कोई भी क्लास हो, तो हमारे WhatsApp पर मैसेज कर दीजिए अपना नाम और अपने कोर्स का नाम। अगर गार्जियन भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो भी मैसेज कर देंगे कि बच्चे का नाम ये है और इस क्लास की तैयारी करना चाहता है। तो हम आपको जैसे ही हमारा प्री रजिस्ट्रेशन शुरू होगा हम तुरंत आपको इन्फॉर्म कर देंगे। बहुत जल्द इसका प्री रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाला है। तो फिलहाल ये कट ऑफ वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, क्योंकि आप सभी के लिए बहुत ही मेहनत से और एनालिसिस करके हम लोग वीडियोस बनाते हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।